इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ google chrome को delete kaise kare, यानी कि chrome browser को delete kaise kare. अगर आप यहाँ पे google chrome को delete करने जाते हैं तो कहीं पे भी अनइंस्टॉल का ऑप्शन नहीं होता है, लेकिन बाकी एप्लीकेशन में यहाँ पे जो है आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे डायरेक्ट आप इसको delete कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से अगर आप भी google chrome को हटाना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, लेकिन अगर आपको पता नहीं है chrome browser को kaise delete किया जाता है, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में आपको एकदम आसान तरीका बताने वाला हूँ, जिससे बहुत ही आसानी से google chrome को आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं, delete कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप अपने फ़ोन से chrome browser को क्यों delete करना चाहते हैं प्लीज़ अभी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप भी chrome browser को अपने फ़ोन से delete कर सकते हैं। तो google chrome को फ़ोन से delete करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। मैं यहाँ पे आपको जो भी स्टेप बताने वाला हूँ आपको ध्यान से देखना है और एक एक करके आपको फॉलो करना है। हंड्रेड परसेंट आपके मोबाइल फ़ोन से chrome browser delete हो जाएगा, गायब हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे नीचे के साइड में आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऐप्स नाम से, या फिर ऐप लिस्ट या फिर ऐप मैनेजर नाम से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों के मोबाइल फ़ोन में ऐप के अंदर ऐप लिस्ट का और मैनेज ऐप्स का भी ऑप्शन होता है, तो वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। अब यहाँ पर से आपको खोजना है google chrome। देखिए ऊपर के साइड में या फिर नीचे के साइड में कहीं पे भी आपको chrome browser देखने को मिल सकता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं chrome browser यहाँ पर है, हम यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक कर सकते हैं। पहला तरीका तो यहाँ पे ये है, दूसरा तरीका यहाँ पे ये है, डायरेक्ट सर्च वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिएगा ऊपर के साइड में और यहाँ पे आप लिखते हैं क्रोम, तो यहाँ पे chrome browser आ जाएगा, यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। या फिर एक और तरीका यहाँ पे ये भी है, डायरेक्ट आपको chrome browser पे थोड़ा देर दबा करके रखना है, आई बटन या फिर ऐप इन्फो नाम से ऑप्शन देखने को आपको मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और डायरेक्ट भी आप क्रोम के यहाँ पे सेटिंग में पहुँच सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद ध्यान से देखिएगा, ऊपर के साइड में या फिर नीचे के साइड में कहीं पे आपको एक डिसेबल नाम का बटन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, google chrome mobile phone की तरफ से ही आता है, तो आप इसको delete नहीं कर सकते हैं, लेकिन डिसेबल कर सकते हैं। डिसेबल करने से ये होता है कि आपके मोबाइल फ़ोन से ये हट जाता है, गायब हो जाता है, कोई भी बंदा इसको खोज नहीं सकता है, आप खुद भी नहीं खोज पाइएगा। सिंपली आपको यहाँ पे डिसेबल वाले बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं डिसेबल ऐप का ऑप्शन आ गया। सिंपली आपको यहाँ पे डिसेबल ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे डिसेबल ऐप्स पे जैसे आप क्लिक कीजिएगा, आपके फ़ोन से google chrome गायब हो जाएगा, कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगा। और अगर आप इसको वापस से लाना चाहते हैं तो फिर से आपको इसी सेटिंग के अंदर आना है। अब यहाँ पे आपको इनेबल नाम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पिछले बार यहाँ पे डिसेबल था तो गायब हो गया। अब यहाँ पे इनेबल पे जैसे हम क्लिक करेंगे, दोबारा से हमारे फ़ोन के अंदर google chrome browser यहाँ पे आ जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं आ गया। कुछ इस प्रकार से आप भी chrome browser को delete कर सकते हैं। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।